हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Saurabh sir mathematics में। दो, दोस्तों यदि आप UPTET, CTET, super TET, s TET आदि एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। इस वीडियो में 20 क्वेश्चंस को फटाफट अंदाज में कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। यदि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को। बच्चे की बुद्धि लब्धि 90 से 110 के मध्य है, वह है तो वह सामान्य बुद्धि का बच्चा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चे के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम कितने वर्ष के बच्चे के लिए है? तो 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे होते हैं उनके लिए यह निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और यह जो अधिनियम बनाया गया था यह 2009 में बनाया गया था। अगला प्रश्न आपका आता है, एक बच्चे की बुद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी है? तो मनो ये विकासीय विधि सर्वाधिक अच्छी विधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, गार्डनर ने सात बुद्धि के अधिमान निर्धारित किया, इनमें से कौन सा नहीं है? तो भावात्मक बुद्धि का अधिमान इनका नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, यदि एक बच्चे की मानसिक आयु पाँच वर्ष तथा वास्तविक आयु चार वर्ष है तो उस बच्चे की बुद्धि लब्धि होगी। तो five upon four equal to into hundred और करेंगे इसमें तो ये आएगी, इससे इसको काट दिया जाएगा ट्वेंटी फाइव बार, और ये twenty five into five equal to one two five, तो ये आपकी हो जाएगी एक सौ पच्चीस। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, किसका कथन है? तो यह स्किनर महोदय का कथन है। अगला प्रश्न है, हिंदी अक्षरों को बालक किस आयु में पहचानने लगता है? तो पाँच वर्ष की आयु में हिंदी अक्षरों को बालक तथा लिखने की अक्षमता दोनों ही विकारों को डिसलेक्सिया कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्याजे की औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था किस आयु अवधि तक मानी जाती है? तो प्याजे की औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था 11 से 15 वर्ष तक मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दसवां क्वेश्चन, गर्भ में बालक को विकसित होने में कितना समय लगता है? तो गर्भ में बालक को विकसित होने में 280 दिन का समय लगता है। अगला प्रश्न है, किस मनोवैज्ञानिक ने तीन वर्षीय पुत्र का अध्ययन किया? तो पेस्टालॉजी महोदय ने तीन वर्ष के पुत्र का अध्ययन किया था। नेक्स्ट है, बालक का विकास होता है तो सिर से पैर की ओर बालक का विकास होता है। अगला प्रश्न है, विकास के संबंध में गलत कथन है। तो विकास के संबंध में विशिष्ट से सामान्य की ओर विकास नहीं होता है, यह गलत कथन है। अगला प्रश्न आपका है, गर्भधान काल की अवस्था नहीं है, तो शैशवावस्था गर्भधान काल की अवस्था नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है, तो मन तथा शरीर का विकास मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, गर्भ में सर्वप्रथम निर्माण होता है, तो गर्भ में सर्वप्रथम सिर का निर्माण होता है। अगला प्रश्न आपका आएगा, जन्म के समय शिशु में कितनी हड्डियां होती हैं? तो दो सौ सत्तर हड्डियां जन्म के समय होती हैं। अगला प्रश्न नंबर सिक्स एटीन है, बालक अपनी माँ को पहचानना प्रारंभ कर देता है, तो तीन माह की अवधि में बालक अपनी माँ को पहचानना प्रारंभ कर देता है। नेक्स्ट है आपका, बालक के जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का भार होता है, तो कितना भार होता है यह आपको हमें कमेंट करके बताना है कि मस्तिष्क का भार शिशु के जन्म के समय कितना होता है। यदि आप इसका आंसर जानते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर कमेंट करें। इस प्रश्न का आंसर आने वाले नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताया जाएगा, तो उसको वीडियो को देखना ना भूलें। यदि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में बेल आइकन को अवश्य दबाएं। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर करें। इस वीडियो का पीडीएफ पाना चाहते हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, उस पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कल्पना जगत में विचरण होता है, तो कल्पना जगत में विचरण शैशवावस्था और किशोरावस्था दोनों में ही कल्पना जगत में विचरण होता है। अगला आपका, तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thanks for watching. For more videos please subscribe my YouTube channel. Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।